तो इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करें कोस्टे नमर चार से लेके आठ तक का इससे पहले का निबलेशन प्रॉपर्टी में है कोस्टे नमर एक दू तीर तो बता देए थे अब देखें कोस्टे नमर चार दो नहीं बताया थे दो आपके लिए छोड़े है शिंपल पुर्चन नमर चाहर देखो बावो गिभेन गिभेन है 1 by S-2 इंटो S-2 का होल स्क्वाइब अब क्या करिए मन लेते हैं ले केप्टर F-S बड़ाबर पैला टर्म 1 by S-2 and G-S बड़ाबर दूसरा S-2 का होल स्क्वाइब अब इसका स्क्वाइब अलग-अलग इंवर्स निकाल इसलिए लापलास इंवर्स F-S इक्वल टू लापलास इंवर्स 1 by S-2 आप एक बात बताईए जब S के साथ में कोई नमर मैनस हो तो वो मैनस वाला बाहर निकल के E पे आ जाता है E पे पाबर हो जाता है यानि इस S के साथ में देखिए मैनस दो है तो बादो हो जाएगा E पे पाबर बलस दू T बचेगा क्या लापलास इंवर्स 1 by S कोई कहां से अर मैनस पूँ तो बाहर हो गया तो S से बचेगा तो 1 by S का विलू होता है एक तो यहां के लिखाएगा E पे पाबर बलस दू T किसका माज है ये लापलास इंवर्स केपिटल F S का अब हम इस G S का इंवर्स निकालेगे लिखेगे चुकि लापलास इंवर्स G S बराबर लापलास इंवर्स G S के आगे क्या है 1 by S पलस 2 का विलू स्वाइग दे बागो S के साथ में ये विलू स्वाइगे हमको कोई मतलब नहीं है इस बाराइके लिखेगे अंदर देखना है कि S के साथ में कौन सा निमर पलस या माइनस के रूप में है तो यह आपर देख रहे हैं कि S के साथ में पलस 2 है तो ये बाहर निकल जाएगा बाहर जहीं निकलेगा जिए पर पावर हो जाएगा माइनस 2 T ना बचेगा क्या लापलास इंवर्स 1 by S स्कॉाइड कहोगे S स्कॉाइड कहों से आज़ाइड सर अरे बाहर में ये S स्कॉाइड था ये दो बाहर निकल जाएगा तो बचेगा ऐसे न S का होल स्कॉाइड मतलब S स्कॉाइड अब आब हमरा बताएगे ये 1 by S स्कॉाइड किसका लापलास है आपको बता होगा लापलास T पे पावर 1 इसका क्या होता है 1 by S स्कॉाइड 1 by का मतलब क्या S पे पावर 1 है तो 1 का फैप्टुडियल और S पे पावर होता है N पलस 1 N हमारा है 1 1 में 1 जोर देंगे तो 1 पलस 1 यानि 2 हो जाएगा यानि 1 by S स्कॉाइड जब T पे पावर 1 का लापलास होता है 1 Y S स्कॉाइड तो इस्टुडेंट्स 1 Y S स्कॉाइड का इनवर्स होगा T पे पावर 1 तो हम इस बात को लिख सकते हैं इस ब्राइकेट वाले को T यानि T E पे पावर मैंश 2 T तो पहले से था यानि इस लापलास इनवर्स G S का निकला ये अब चलते हैं कन्वलेशन प्रोपर्टी के तरफ यूजिन कन्वलेशन प्रोपर्टी इसी लिए स्मॉल एक टी इन्टु जी टी बरावर इंट्रिगेशन जीरो से पी होगा पिल्गूर होगा यह हमाँ आप रोगा इस्टुदेंस F F U इंटो G T minus U इंटो D यह फर्मूला है कन्वलेशन प्रोपर्टी का इंट्रिगेशन के रूब में लिमिट जीरो से टी रहेगा पहला फंक्सन में U देगे दुसरा फंक्सन में T minus U देगे मन है तो पहला फांक्षन T-U दूसरा U रखी है आप पर डिपेंड करता है हमको क्या 0 से T F U का मतलब F का भेलो देख रहे न है यहीं न है F का भेलो E पे पावर 2T E पे पावर 2T नहीं यह जो T है बजल जाएगा U में ते 2U इंटू G T-U G का भेलो देख देखे T एंटू E पे पावर माईनस 2T जहाँ जहाँ T हो पूँआ पूट होगा T-U तो देखे here में T है यहाँ पर आपर T है पर हายआ पर पूट करदेंगे E स््टुढेंट्स T-U आपको यहाँ पर देखे E पे पावर है माईनस 2T तो इसको लिखने में इस्टुडेंट एपे पावर मैनस 2 और T मैनस U इन्टू D U काओकि यह कैसे होगा क्योंकि G का भेलू जो है दो को है T इन्टू E पावर मैनस 2 T तो T के जगह भी तो पूट करियेगा क्या हाँ? T मैनस U आपे काम करिये 0 से T इसको इस से गुना कर दो तो क्या होगा? T इन्टू T इन्टू E पावर 2 U फिर इसको U से गुना कर देचे यह जाया दो U इन्टू E पावर 2 U गुना हो गया अच्छा से इन्टू E पावर मैनस 2 को इस से गुना कर देचे तो मैनस 2 T माइनस पलस यादि 2U इन्टु D U 0 से T T इन्टु E पे पावर ये काम करें ये ब्यकार इसको इसे गुना की बाल मुकरें नहीं तो पहुत बढ़ने आ रहेगा पैसे E पे पावर 2U और यहापे T मैनस U अब यहाँ देख लाओ E पे पावर 2U और E पे पावर माइनस 2T पलस 2U तो मन्टीपल आएसे बेस हैं E और यहाँ E तो पावर दुना जूट जाएगा तो E पे पावर होजाएगा माइनस 2T और 2U पलस 2U होजाएगा 4U नहीं दोनों देखी सेम लग रहा है कोई दिक्कत नहीं सेम नहीं है अईसा में सुचे यह जोरवा है 050 अब देखे किसी भी फंक्सन पे पावर पलस के रूप में हो तो समझ जाएगे वो फंक्सन दो बार दुना हुआ है दो पलस है तो दो बार दुना है तीन पलस है तो दीन बार दुना है कहने का मतलब है इसको हम लिख सकते है e पे पावर मैनस 2t into e पे पावर 4u यहां पे t-u into du कोई जिवकार नहीं यह देखिए यह कॉंसिटेंट वाला पाठ है क्योंकि इसमें u नहीं है u नहीं है तो यह पावर यह कॉंसिटेंट होगा इसको बाहर निकाले में e पे पावर मैनस 2t कहोंगे सर आपको कई से पता क्योंकि integration u के respect हो रहा है अगर integration u के respect हो रहा है तो जहाँ जहाँ u वही function और जहाँ जहाँ u नहीं वह constant तो देख रहते हैं e पे पावर मैनस 2t इसमें u नहीं है यह constant है बाहर दो प्रोश अग e पे पावर 4u है ना उसको किससे गुना कर दो लिखेंगे e पे पावर 4u into t minus u into e पे पावर 4u into d u अब यह अलग अलग हो गया यहां लिखेंगे e पे पावर minus 2t बरी प्राइकित देते हुए इसका integration करेंगे t को बाहर रखके e पे पावर 4u का integration करेंगे 0 से t है d u अब यह तो यह तो तर्म है इसमें t constant है जैसे 4,5 और कुछ भी constant कर उपचे इसको बाहर करके e पे पावर 4u का integration minus के चीन देंगे अलिखेंगे 0 से t u into e पे पावर 4u into d u जरा नजर दोगाना है u v function e पे पावर जो है वो v function दो function अगर आपस में multiply हो तो by parts method यानि I let rule use होगा और यह e into v की नियम से बनेगा तो पहले आप note कर लेजिए यहां तक यानि यहां से शुरू कर लेजिए total और यहां से यहां तक उतार लेजिए क्योंकि धर में मिटाने वाला आगे से हट गया हूँ वीडियो को पावस कीजिए और लिख लेजिए मिटाओं इजाजत मिटाने वाला का इसको लिखेंगे इपे पावर माइनस 2T ब्रैकेट दे देंगे ती तो बाहर में पहले से है एक्स्पोरेंशल फंक्शन का इंट्रिगेशन इपे पावर 4E उसी पो उतार देंगे इपे पावर 4E लेकिन यू का को किसियन 4L4 से दिभाई माइनस का चीन देंगी अब देखें U और E पे पावर 4T आपको मालूम होगा I late I for inverse L for logarithmic A for algebraic T for trigometry E for exponential जो फंक्शन I late पे पहले आता है उसको U मानेगे जो बाहर में आए है उसको भी मानेगे अब इसमें देखिए यह U क्या हो सकता है Algebraic और यह E क्या है Exponential इसका मतलब इसको में U मानेगे इसको भी मानेगे तो जिसको U मानते हैं उसका होता है इधर बाहर रहते हैं कहेंगे तुम बाहर में रहते हैं और integration किसका करेंगे E पे पावर 4U का E पे पावर 4U into ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है फिर मानेश कची जिसको बाहर रखे थे उसका होगा differentiation और इस भी का integration E पे पावर 4U into DU एक बड़ा इसे घेर के फिर लिखेंगे DU यह तो पता नहीं होगा आपका बेलकुल 0 से लेके T तक आप अब लिखेंगे E पे पावर minus 2T T E पे पावर 4U बड़े में 4 minus आप यह आप जाए students U into इसका खरेंगे E पे पावर 4U बड़े में 4 U का coefficient 4 है तो 4 लिखेंगे minus U का coefficient 1 E पे पावर 4U बड़े 4 into DU यह वाल नहीं यह जाए students यह ब्राइकेट घरते विए 0 से T E पावर minus 2T T E पावर 4U बड़े में 4 इस ब्राइकेट का तो आपना है E पे पावर 4U minus minus plus E पे पावर 4U अब बड़े में 4 अब पहले से 4 चार्चक 16 0 से T अब करिए क्या जहाँ जहाँ U यहाँ पे पूट करतेंगे अपर लिमिक T E पे पावर minus 2T अब यहाँ देखे T तो T ही रहेगा यहाँ को जागा E पे पावर 4T बड़े में 4 minus यहाँ पे T into E पे पावर 4T बड़े में 4 फिर E पे पावर 4T बड़े 16 और यहाँ अब माइनस देखे lower limit 0 पूट करना है तो देखे lower limit पूट करेंगे T के जगा नहीं जहाँ-जहाँ U है यहाँ पे पावर E पे पावर 0 बड़े में 4 नहीं होगा T तो constant है T ही रहे जहाँ-जहाँ U उहाँ पे हम 0 पूट करतेंगे समझने वाली बात student है क्या अब मैनस कचीन देंगे यहाँ कौनसा मैनस यह यहाँ U U के जगे 0 पूट करतेंगे यह 0 तो 0 multiply total नमर 0 फिर पलस कचीन देंगे students यह E पे पावर 0 बटे 16 E पे पावर मैनस 2T यह और यह पुरी तरसे कट जाया बचेगा E पे पावर 4T बटे 16 मैनस E पे पावर 0 का वेलू होता है 1 तो बचेगा स्रिप T यहाँ T बटा 4 पलस मैनस पलस मैनस E पावर 0 का वेलू 1 तो जहाँ 1 बटा 16 अगर आपको मन है कि मैं E पे पावर मैनस 2T को गुना कर रहें तो आप बिल्कुल कर सकते हैं इसको जब इससे मल्टिक्ला कर लिएगा E पे पावर मैनस 2T और E पावर पलस 4 तो दोनों घटके हो जाएगा कितना E पे पावर पलस 2T बटे 16T इसको इससे गुना करेंगे कि हो जाएगा T इंटू E पे पावर मैनस 2T बटे 16T यह हमारा रिक्वाइल आंसर है जो की 100% सही है आप लोग नोट कर लेंगे इसको ठीक है अच्छे इसे नोट करिए तब कर समय धर देख लगें आंसर सही है कि गलत मिल गया तो पोस्चन अंसर है 1 बटे 16 E पे पावर 2T minus 4 minus E पे पावर minus 2T into T 4T plus minus E पे पावर minus 2T ये गोटा 16 अगर हम यहांसर कॉमन लेखें तो देखते आंसर मिलता है हां अंसर को मिल गया ये गोटा 16 कॉमन लेखें थीक है इसलिए इससे तेंसर नहीं है ये 16 को बाहर कर लिए ये 16 बाहर होगा तो तेर को बना वीडियो देख लेते हैं जादा लंबाने बना पंद रेया मिननेट का खुछा पुछाई